आज हम क्लास 7 करेंगे हमारी यह एंचिन इंडिया का सेक्षिन है जो फॉरेंड इन्वेजन्स के साथ दील करता है इसमें यवनास, साकास, पतिहारास और कुष्णास के बारे में पढ़ा जाएगा लेक्चर स्टार्ट करने जए पहले प्लीज बेल आइकन को क्लिक करिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा पुष्यामित्रा की संगा की रेंस ही अमने पुष्यामित्रा संगा जो है वो अभी एंपायर पढ़ा था लास्ट क्लास में पुष्यामित्रा संगा के टाइम पर ही यवनास का हमला हुआ था पितांचली एक writer है contemporary means उसी period में थे उस्या मित्रा के time पे थे उन्होंने भी इस invasion के बारे में बताया है काली दास ने अपनी big book है मालविकी गनी मित्रम उसमें भी बताया है कि यवनाज ने का conflict हुआ था वासू मित्रा के साथ इंडो ग्रीक्स या यवनाज जो बोलते हैं जिनको they were the first one to establish foreign supremacy on Indian soil Indian soil पे foreign supremacy establish करने माली ये first group था इंडो ग्रीक्स को detail में पढ़ते हैं यवनाज का जो इंडिया की तरफ इंविजन रहा ना ये western border के disturbances की वैसे रहा अलेक्जेंडर की death के बाद ना सारा का सारा empire जो western सारा था खाली पड़ा हुआ था और generally वो journals के हाथ हो में था ग्रीक journals के जब तक उनको ग्रीक कंट्रोल कर पाया तब तक उनकी हाथ में रहे बाद में उन्हें अपने आपको independent declare कर दिया जो main area था ना वो बक्त्रिया और पार्थिया था नेक्सचीट में मैं अप में दिखाऊंगा आपको की बक्त्रिया पार्थिया कौन सा एर्या था 250 बीसी में डायोडोटर्स जो बक्त्रिया के गुवर्नर थे, ग्रीक्स के अंडर, उन्हें अपने आपको इंडिपेंडेंट रूलर डिक्लेर कर दिया, उसके बाद एथिडाइमस आया, फिर देमेट्रियस आया, फिर युक्रेटराइट्स आया, लास्ट मिनंदर रहे हैं, और मिनंदर ना सबसे इलस् 65 to 145 BC नोंने रूल किया, सबसे इलस्ट्रस यही रहे, 20 years तक नोंने रूल किया, capital सियाल कोट के पास, जम्मू के बाहस ही पढ़ा यह, सकाला जो जगा है, सियाल कोट के पास, पाकिस्तान का जो सियाल कोट है, वहाँ पे थी, territory अफगानिस्तान से यूपी तक एक्सेंड थी और ना एक बड़ी important कहानी है, इनके ना थाइम पे बुद्धिस्ट मौंक आ रहे थे, नागा सेना, तो मनें रहने ना उनसे आत्मा प्रमात्मा भवान के बड़े कोश्टन पूछे नागा से, नागा सेना ने उन सब का answer दिया था, नागा सेना ने जो answer दिया, इन सब कोश इस पूरे region को बोलते थे, पूरा ही बक्तरिया था, blue shade जो है, इस पार्थियन एरानियन लोग है ये, अर्कनेशिया ये अरिया है और सिस्तान के अरिया, इसके नाम आ गया आएंगे, अरियन इरानियन kingdom थी, ये पूरा का पूरा जो हमारा Afghanistan से लेके, इना तक का region है, इस वा वो symbols को represent करते थे, symbols बनाया जाते थे, अच्छा एक question मुझे पिछले question में से याद आ गया, एक question पूछा आता है, which of the animals, which was the most common animal, made on the harappan seals, harappan seal पे सबसे common animal कौन सा बना होता था, that was unicorn, one horn का जो animal होता है, hypothetical organism है, animal है, ये बना होता है, unicorn बना होता है, अच्छा बापस आते हैं इस track पे, they were the Indo-Greeks जो है, they were the first one to issue gold coins, they were the first one to issue coins, with the portrait of the king, राजा की शकल उसके होती थी, ये दो चीज़ें बड़ी important connected है इनके साथ, अगले जो रूलर्स है वो पार्थियन से, ये इरानियन लोग है, इन्हें पहलवास भी कहा जाता है, history obscure है, इतनी clear नहीं है, earliest king जो था ना इस राजा kings of the king बोलता था, इसके बाद सेफरराइस आये, फिर गॉंडी फिरोंज आये, ultimately पार्थियन रूल डिक्लाइन कर गया, around 45 AD के close, 19 to 45 AD के बाद ये डिक्लाइन कर गया, साकास को बढ़ना चाहिए, जी साकास जो है ना, ये एक Central Asia का barbaric tribe था, तो यहाँ ना काफी tribes का ना, North Western region में, इसे खतम किया साकास ने, इन्हें साकिंथियन्स भी कहते थे, साकिंथियन्स एक नमेडिक tribe था, Central Asia का, हुआ क्या कि चाइना की वॉल बनने की विज़ास है, जो चाइना के उपर, जितने चाइना के सौथ की तरफ जो कभीले थे, जो उस टाइप के ट्राइब ट्राइबल से, जब उनमें conflict हुआ तो चाइना की तरफ तो जा नहीं सकते थे, उपर वॉल बन की थी, सारे वो ना, यहां तो West की तरफ चले गए, बक्त्रिया पार्थिया के अरिया में आ गए, या इफगानिस्तान के अरिया में आ गए, या वो सौथ में इंडिया की कहते हैं, यूग नू और यूची जो है न, इसे वर close to the border of the China wall, इनकी पहली लड़ाई हुई, और इस लड़ाइग में न, यूग नू जीत के, यूची हार गे, यूची कुष्णास जो है, वो हारे, वो नीचे की तरफ आए, रास्ते में उनने व्यूसन एक ट्राइम मिना उनके साथ इनकी लड़ाई हुई, उनको भी हरा दिया, फिर उनके बाद ये और नीचे आए, तो ये न, साकास के अरिया में घुजगे, उनने साकास को हरा दिया, यब साकास को हरा तो साकास को, they have no option, they came to India, तो कुष्णास जो है, उनकी अरिया में सैटल हो गे, साकास के अ साथ हुई, मैंने अभी आपको स्टोरी को कंपाइल किया था, ये उच्छी कुष्णास है, कुष्णास ने इनको हरा दिया, कुष्णास खुद हार के आए हुए थे वई, व्यूसन के साथ इनकी जो लड़ाई हुई, वो तो इन्होंने जीत ली, बट जो इनकी ह्यूंग से लड़ाई हुई थी, वो हार गे थे, ये खुद हार के आए हुए थे, बट जब ये नीचे साकास के बास आए तो उन्हें साकास गहर आ दिया, साकास हारे है तो उन्हें इंडिया की तरफ आना बड़ा, वो इंडिया की तरफ आगे, पांच ब्रांच ब्रांच में हो गई एक महराश्ट्रा सोराष्ट्रा के एरिया में सेटल हो गई एक central अडिया में Ujjayan capital थी वहाँ सेटल हो गई central indian और western indian branch जो है ना काफी prominent हुई बढ़ी तक्कतबर बढ़ी और इस में से prominent ruler रहा हूँ है नहापाना जो central indian branch है उसके ruler रहे हुए रुद्रादमन 130 to 150 AD रहे हैं आपको रुद्रादमन का नाम जो है ना पिछले lectures में भी सुनाई दिया होगा आपको याद होगा चंद्रगुप्त मोरिया के टाइम पर हमने पढ़ा था कि जो गुजरात की सुधर्शन लेक है उसको रुद्रादमन ने उसके डैम को ठीक करवाया था तो उसने लिखा था कि यह चंद्रगुप्त के प्रोविंशल गवर्नर पूरु गुप्ता ने बनवाया था तो यह lecture हमने वहाँ अटेंड किया हुए अगर आप lectures के साथ consistency चाहते हैं तो please क्या करें शुरू से हर एक lecture को step by step पढ़े please notes बनाए this is all NCRT based technically papers के हिसाब से बना हुआ है this is not, these lectures are not for general entertainment purpose they are basically for cracking exams exam के हिसाब से बने हुए है NCRT based information है specifically 11, 12th NCRT books जो पहले old books आती थी अब नहीं आती है आएसे 10 से 12 साल पहले NCRT की books आती थी ancient or medieval history जो थी उन्होंने रखी थी in the 11th class and the modern and the contemporary world they were in the 12th class यह उन बुक्स से compile किया हुआ NCRT का original data है आप यह refer कर सकते हैं अगर आप चाहेंगे मुझे message करिएगा बुक की आपको soft copy जो उसके printouts हैं वो भी दे सकता हूँ I can send you mail of the important sections of the book if you require it अब यह वुक आती नहीं है basically market में ठीक है जी जूना कर रहो की inscription है अभी हम बात कर रहे थे रुदा जमन का इसने बताया है कि इसके पास गुजरात, सिंध, सुराष्ट्रा, नौर्थ, कुंकन, मालवा, राजस्तान के अरियास थे मैंने अभी आपको बताया कि बीट के तो डाम रिपेर के लिए की हालत में आ गया था तो इसे रिपेर करवाया रुदा दमन ने फिर दो-तिन साल सो साल बीते इसे फिर गुपता अमपायर में दुबारा रिपेर करवाया गया था यह बार-बार रिपेर हुआ है कुछ जैनी रुदा दमन की capital थी कहते हैं जो साका एरा है ना 78 AD से शुरू होता है 78 AD में vernal equinox equinox वो हता है जब दिन और रात बराबर होते हैं तो vernal हो गया spring का spring का जो autonox equinox था यह उस पिरिड में शुरू हुआ हुआ है 78 AD में यह साका पिरिड है कहते हैं कि साका पिरिड ही ही से शुरू हुआ था आगे और डिटेल में बताऊंगा इसके बारे में लास्ट किंग जो है ना साका एंपायर का वो चंदरगुपता 2 जो थे गुपता डेंस्टी के उनके हाथों हरा था इसमें भी एक बड़े मज़दा स्टोरी है जब चंदरगुपता 2 ने इनको हराया उन्होंने फिर अपना नाम बदल रहा था और नाम रख लिए था विक्रमा दित्या विक्रमा दित्या जो है ना आपको विक्रम बैतावाल की कहानी आपने सुनी हुई है उसमें यह नाम आएगा तो जब हम गुपता एंपायर बढ़ेंगे तो यह उसमें भी दुबारा कवर होगा कुष्णास युच्ची यह जो कुष्णास थे यह नुमेडिक ट्राइब था नॉर्थ वेस्टन बॉर्डर चाइना का मैंने बता दिया 165 बीसी में इनकी लड़ाई हुई थी हूंग नू से हार गे थे इनको नीचे आना पड़ा नीचे आये चाइना वाल बनने के वैसे उपर तो जानी सकते थे नीचे आना पड़ा नीचे आये तो इनको रास्ते में एक ट्राइब मिला व्यूसन उसको इनने बड़े अराम से हरा दिया उसको हराने के बाद ये दो ब्रांचीज में तूडगे एक तिबबत की तरफ चलेगे लिटल यूची एक फाइनली इंडिया आगे व्यूशन के बाद यूची को जो नेक्स ट्राइम मिला वो बक्त्रिया पर्थिया के एरिया में है इंहोंने साकास को हरा दिया इन्टर इंडिया की तरफ आ गए यह उनके एरिया में सेटल हो गए इन्होंने अपनी नोमैडिक लाइफ छोड़ दी agriculture और settled life इने वहां से मिलगी तो वो उन्होंने acquire कर लिया जो साकास की agricultural area था जो उनकी settled life थे इनको ने उसको acquire कर लिया चाहिनी सोर्स के आप से ग्रेटेस यूची किंग जो थे ना वह खजूला खटवीश यह खटवीश वन बोलते हैं उनको बहुते धर्मदित्या यह सच्च धर्मदित्या कहा गया यह इस टैटफास्ट इन टूफेट इनको इनके बेटे वेमा खटवीश यह खटवीश तू इस ने सक्सीड किया और उसने टेरिटरी को और बढ़ाया पंजाब से इवन गंगा यमुना दोब तक ले आया था इसको इसने गोल्डर कॉपर कोई सी शुक किया शीवा का डिवोटी था शीव भगवान जी का डिवोटी था इसको सक्सीड किया कनिशका कनिशका मौस्ट लस्ट्रोस लें रहे हुआ जी ग्रे ट्से recipes ल्राहँ ए इन्हें ryन। अम एक्वर कियाए कभ बमड़ में जब धनिशका अलिक अडिवा inking स्था गाल्री सचागर पीरेग जो है वह स्था का बिरिट जो है मोख शीर पांजिया में खिवे देन बिवक्ट करेता करनिशक कि स साका एंपायर यह साका एरा स्टार्ट गिया यह historian कुछ historian का माना है एक concept यह भी है कनिश्का के टॉप यह टाइम पर ना कोटान से लेके एंपायर नौर्थ वेस्ट में बनारस इस्ट में और कश्मीर से से लेके सुराष्ट्रा मालवा नर्मदा वैली के बॉडर सक्साूद सक्षा काफी बढ़ा एंपायर था जी कनिश्का के बास कनिश्का की capital पेशावर के पास पूर्षापुर्ती बुद्धिसम के फॉल्लवर्त फॉर्थ बुद्धिस्ट कौंसिल इनके टाइम पर हुई है important question बहुत बढ़ा है कश्मीर में हुई है जी फॉर्थ बुद्धिस काउंसिल पर्सवा वासुमित्रा अश्वगोशा चारका नागा अरचुना चारका से चारक समीता है आयरुवेद की बहुत बड़ी बुक लिखी है नहोंने यह सारे इसकी कॉंट के मेंबर थे इनके बाद राजा जो अगले बने उनमें विशिश्का हविश्का लास्ट राजा जो है वासुदेव हो गए देवर इंडो जाइनीस बट लास्ट नेम इस प्योर्ली दा नेम अफ गॉड ऑफ हिंदूस तो लास्ट नाम हिंदूस का बगवान का नाम आ गया इसका मतलब है क इनकी प्योर इंडियनाइजेशन होगे दी इंडिया में विशिश्का के बाद कुष्णा जो है 4th century AD तक रूल करते रहे बड़ एंपायर काफी डिक्लाइन हो गया था आज यहीं तक करेंगे यह foreign invasion से खदम करने से पहले success जो है ना it consists of going from failure to failure without loss of that enthusiasm you have अपना failure से घबराएं नहीं failure में दुबारा खड़ा होके अगले failure के लिए तयार होना अगली लड़ाई के लिए तयार होना उसमें फिर गिरना फिर तयार होना फिर गिरना फिर तयार होना यही life है और ultimately success इसी से आती है लोग जब बड़े successful होते हैं ना तो वो दूसरे उन पर बड़ा रोश करते हैं सोचते हैं यहार यह कितना successful है बट वो यह नहीं जानते कि कितने tough कितने failure to failure to failure to failure to failure के बाद एक इनसान उस success तक महुचता है so success दिखती है लोगों को उसके पीछे चुपे हुए failure के धेर नहीं दिखते failure से घवराया है नहीं that failure is again a step towards success thank you good night कर दो कर दो कर दो